28 अक्टूबर 2023 को शरद पूर्णिमा का दिन है, जो बहुत ही विशेष दिन होता है, क्योंकि इस शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी 16 कलाओं से परिपूर्ण होते हैं। ऐसे में इस दिन इस वर्ष की सबसे बड़ी घटना होने वाली है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस साल का अंतिम chandrgrahan इस पूर्णिमा के दिन लगेगा, यानी शरद पूर्णिमा के दिन लगेगा। और इस ग्रहण की जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि ये पूर्ण chandrgrahan है और ये भारत में दिखाई भी देगा। तो इस ग्रहण का सूतक काल भी मान्य होगा, उपाय भी करने होंगे आपके लिए इस समय में किस जो सूतक काल है वो क्या होगा और जो ग्रहण का समय है वो क्या होगा। ये सारी चीज़ें मैं तुला राशि के जातकों के लिए विशेष रूप से आज बताने वाली हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको अपनी राशि से जुड़ी हर जानकारी समय पर। अभी पंद्रह दिन पहले सूर्य ग्रहण लगा, लेकिन वो भारत में नहीं दिखाई दिया था, और अब पंद्रह दिन के बाद ही शनिवार के दिन, पहला भी शनिवार के दिन हुआ था जो सूर्य ग्रहण था, और अब 28 अक्टूबर को भी शनिवार का ही दिन है। ये भी एक संयोग आप मान लीजिए। अब ये इस वर्ष का अंतिम ग्रहण और चंद्र ग्रहण है, जो देश के कई हिस्सों के साथ साथ भारत में भी दिखाई देगा और इसका सूतक काल भी भारत में मान्य होगा। सूतक काल जो होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ये अशुभ माना जाता है जो सूतक काल का समय होता है। चंद्र ग्रहण जब होता है तो वो नौ घंटे पहले शुरू हो जाता है। अशुभ इसलिए होता है क्योंकि इस दौरान ना तो पूजा पाठ की जाती है, ना ही शुभ कार्य किए जाते हैं, और इस सूतक काल के बीच में हर मंदिर के कपाट बंद होते हैं। आप अपने घर के मंदिर के कपाट भी इस समय बंद रखें। अभी शुरू कब से होगा? तो ये जो ग्रहण लगेगा ये लगेगा 28 अक्टूबर की रात में एक बजकर पाँच मिनट से शुरू होकर रात को दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। एक घंटा अठारह मिनट तक का ये चंद्र ग्रहण रहने वाला है और इस दौरान पूरे भारत में चंद्रमा उदय हो जाएगा। तो 28 अक्टूबर को जब ये चंद्र ग्रहण रात्रि में है तो 9 घंटे पहले सूतक लेगा, यानी चार बजकर छः मिनट पर। आ, इस दिन 28 अक्टूबर को ये सूतक काल आरंभ हो जाएगा। अब ये भारत के साथ साथ और भी बहुत सारे देशों में, नेपाल में, पाकिस्तान में, यूरोप में, अफ्रीका में, बहुत सारी जगह पर ये देखने को मिलेगा। तो देखिए जो सूतक काल होता है इस दौरान स्नान, दान, हवन, भगवान की मूर्ति को स्पर्श करना, ये सभी चीज़ें वर्जित मानी जाती हैं। और करना क्या चाहिए, तो इस सूतक काल में आप अपने गुरु के मंत्र का जप कर सकते हैं, आप राहु और चंद्रमा के मंत्रों का जप कर सकते हैं, आप अपने इष्ट देव के मंत्र का जप कर सकते हैं। और भी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जहां आपको ध्यान रखना होता है, तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले मैं बात करती हूं कि आपकी राशि के लोगों पर किस तरह के प्रभाव होंगे, यानी कि तुला राशि के जातकों के जीवन में इस ग्रहण का क्या प्रभाव होने वाला है, आपको लाभ मिलेगा या नहीं, या फिर क्या उपाय आप कर सकते हैं जो उपाय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाले हैं।
तो देखिए, ये चंद्र ग्रहण जो है ये आपके सप्तम भाव में लग रहा है, मेष राशि में अश्विनी नक्षत्र में। तो कुछ चीज़ों में तो आपको सावधानी रखनी ही रखनी होंगी। किन चीज़ों में रखनी होंगी? एक तो बेवजह की लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, वाद विवाद की स्थितियां पैदा हो सकती हैं बिना किसी वजह के, यानी आप गए किसी और की विवाद को सुलझाने लेकिन आप वहाँ खुद फंस गए, इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। तो कोशिश करें कि ऐसी चीज़ों से आप दूरी बनाकर रखें। आप जितना ऐसी चीज़ों से दूरी बनाकर रखेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा और लड़ाई झगड़ों से आप दूर दूर रह पाएंगे। इसके अलावा क्या रहेगा, जीवन साथी के साथ थोड़ा सा संयम से पेश आना है, क्योंकि सप्तम भाव में लग रहा है ये चंद्र ग्रहण, जहां राहु विराजमान है, साथ में गुरु बृहस्पति भी बैठे हैं। तो क्या होगा, बातों ही बातों में कोई बात आपकी बुरी लग सकती है, जिससे मनमुटाव की स्थिति हो सकती है। अब आपके लिए जो प्रॉफिटेबल चीज़ें हैं वो क्या रहेंगी, तो जो सप्तम भाव होता है वो व्यापार का भाव भी होता है। अब इस समय आपकी राशि के लोगों को अगर किसी भी तरह की कोई स्वास्थ्य संबंधी परेशानी थी तो उन बीमारियों से आपको छुटकारा मिल सकता है, या फिर किसी तरह का मानसिक तनाव था तो वो भी आपका दूर हो सकता है। अब आपके घरेलू खर्चे कम होंगे और आपकी जो धन संबंधी दिक्कतें हैं वो तो आपकी दूर होने वाली हैं। व्यापारियों की अगर बात की जाए तो जो साझेदारी में व्यापार कर रहे हैं उनके लिए ये समय बहुत अच्छा रहेगा, उनके लिए प्रॉफिटेबल समय रहेगा और आप ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। जो शेयर मार्केट से जुड़े हैं या फिर आप किसी कृषि के काम से जुड़े हुए हैं तो उन लोगों के लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा होने वाला है, अधिक लाभ कमाने वाला ये समय आपके लिए रहने वाला है। अब इस राशि की जो देखिए महिलाएं हैं, सभी के लिए ये होता है, जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उनको थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। इस जो सूतक काल रहेगा ये नौ घंटे का रहता है, इस दौरान आप चाकू का, सुई का, नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल कोई भी ना करें। आप ज़्यादा से ज़्यादा घूमने की कोशिश करें और घूमने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। एक जो होता है दूब घास होती है वो अपने पास रखें, भगवान की मूर्ति को स्पर्श ना करें। इस दौरान जितना आप अपने लिए इन चीज़ों से दूरी बनाकर रखेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी भी गुरु मंत्र का, किसी भी इष्ट मंत्र का आप जप कर सकते हैं और नहीं तो चंद्र और राहु के मंत्र का जप कर सकते हैं, जो अच्छा रहेगा, उसका बेनिफिट भी मिलेगा। और इस ग्रहण के दौरान में देखिए मंत्रों की सिद्धि की जाती है। किसी भी मंत्र को सिद्ध करने के लिए ग्रहण के समय में उसका जप किया जाता है, तब वो सिद्ध हो जाता है। ग्रहण के बाद का समय भी उतना ही महत्वपूर्ण होता है। जब ग्रहण समाप्त हो जाता है तो दान पुण्य किया जाता है। अपनी इच्छा अनुसार किसी भी तरह का दान आप ज़रूर करें, जो कि उनतीस अक्टूबर की सुबह को स्नान आदि करने के बाद आपको करना होगा। तो उसका जो प्रभाव है वो बहुत अच्छा देखने को मिलता है। अब शनिवार का तो ये दिन है ही, शनिवार का एक संयोग यहाँ बना हुआ है। इस तुला राशि के जो जातक हैं, अगर आपके पास नौकरी नहीं है और आप अभी तक अप्लाई कर रहे थे तो आपके लिए नौकरी प्राप्त करने की भी संभावना यहाँ बनेगी। और कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ से आपको लाभ मिलेगा। पहली चीज़ है कि आपको पैतृक संपत्ति से लाभ मिलने की उम्मीद बनी हुई है। पैतृक कोई भी आपका कोई केस आप अगर आपका कानून कानूनी केस चल रहा था तो वहाँ भी आपको रिजल्ट अच्छे मिलने की उम्मीद है। आपको जीत मिल सकती है या आपको लोगों का सहयोग मिल सकता है, किसी वरिष्ठ का सहयोग आपको मिल सकता है। तो कुल मिलाकर ये चंद्र ग्रहण बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा। चंद्र ग्रहण का प्रभाव अगले एक महीने तक होता है और यहाँ राहु का राशि परिवर्तन चंद्र ग्रहण के एक दिन बाद ही होने वाला है। 28 को चंद्र ग्रहण है रात्रि में और 30 को राहु का राशि परिवर्तन है, जो एक शुभ संकेत है, क्योंकि ये आपके सप्तम से निकलकर छठे में चले जाएंगे। तो गुरु जो यहाँ पर प्रभावित हो रहे थे, गुरु अच्छे रिजल्ट आपको देंगे। शादी विवाह की चीज़ें आपके परिवार में होने वाली हैं, विवाह की बातें पक्की हो सकती हैं, विवाह होने के चांसेस ज़्यादा बन जाएंगे। तो कुछ चीज़ें हैं जहां आपको जो थोड़ी सावधानी रखनी है, बाकी आपके लिए अच्छे रहेगा। रोज़गार के देखिए अवसर बहुत बढ़ेंगे। आप थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे अगर अपनी रोज़गार पाने के लिए तो आपके लिए रोज़गार में ज़्यादा पाने के अवसर आपको मिल जाएंगे। राजनीति के क्षेत्र में भी अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप किसी सैनिक विभाग से जुड़े हुए हैं तो वहाँ आपको अच्छे आ, कोई आपकी इनकम में वृद्धि हो सकती है, इस तरह का कुछ ना कुछ आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। तो ये समय है आपको अपनी थोड़ा सा मेहनत की तरफ ध्यान देने का, ताकि आप अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकें। और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।